हेलो दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि mp set का पेपर 27 अगस्त को है, तो उसको लेकर के न्यूज़पेपर में देखिए क्या आया है वो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो देखिए, कल से mppsc की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकेंगे प्रवेश पत्र। चौंतीस विषयों के लिए 27 अगस्त को होगी राज्य पात्रता परीक्षा, तीन घंटे बिना ब्रेक के चलेगी। तो दोस्तों देखते हैं क्या लिखा है पूरा। mppsc राज्य पात्रता परीक्षा 2022 का आयोजन 27 अगस्त को करेगा। आयोग ने इसके लिए परीक्षा के आवंटित विषयों के साथ ही शहरों की लिस्ट भी जारी कर दी है, जहां संबंधित विषयों की परीक्षा होगी। खास बात यह है कि यह परीक्षा बिना किसी ब्रेक के लगातार होगी। इसका समय दोपहर 12 बजे से दोपहर तीन बज के पाँच मिनट तक रहेगा। इस परीक्षा में करीब एक लाख परीक्षार्थी शामिल होंगे। परीक्षा में दो प्रश्न पत्र होंगे। पहला पेपर सामान्य प्रश्न पत्र शिक्षण और शोध अभिवृत्ति का, इस पेपर में 50 प्रश्न पूछे जाएंगे। तो दोस्तों फर्स्ट पेपर में 50 प्रश्न आएंगे। इसका समय दोपहर 12 से 1 बजे तक का रहेगा। इसके तुरंत बाद दूसरा पेपर शुरू होगा। द्वितीय प्रश्न पत्र ऐच्छिक विषय का होगा, यानी जो आपका सब्जेक्ट है जिसमें आपने मास्टर्स किया है उसका होगा सेकंड पेपर। यह दोपहर एक बज के पाँच मिनट से तीन बज के पाँच मिनट बजे तक आयोजित होगा। पहले दूसरे पेपर में कुल 150 प्रश्न पूछे जाएंगे। 18 अगस्त से mppsc की वेबसाइट से प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकेंगे, यानी कल से दोस्तों आप लोग प्रवेश पत्र डाउनलोड अपना कर सकेंगे। और दोस्तों देखिए क्या लिखा है, विषय और शहरों की सूची जारी, परीक्षा में एक लाख होंगे शामिल। तो दोस्तों एक लाख बच, बच्चे जो हैं प्रदेश भर से और अदर स्टेट के भी जो लोग आएंगे देने, वो सब मिला करके एक लाख बच्चे जो हैं परीक्षा में शामिल होने वाले हैं। संयुक्त तो ओ एम आर शीट का होगा उपयोग। तो दोस्तों ओ एम आर शीट में आपको गोला बनाना होगा, जो भी ऑप्शन आपको लगेगा करेक्ट। ऑनलाइन नहीं होगी ये एग्ज़ाम, ऑफलाइन मोड में होगी। तो दोस्तों देखिए क्या लिखा है, पहले और दूसरे पेपर में संयुक्त तो ओ एम आर शीट रहेगी, यानी अभ्यर्थियों को एक ही ओ एम आर शीट पर दोनों पेपर हल करने होंगे। पहला पेपर जो कि शिक्षण और शोध अभिवृत्ति यानी टीचिंग एंड जनरल एप्टीट्यूड का होगा, यह प्रदेश के 12 शहरों में आयोजित होगा। यह शहर हैं भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर, सागर, रतलाम, सतना, शहडोल, उज्जैन, रीवा, नर्मदापुरम और खरगोन। दूसरे प्रश्न पत्र के लिए भी शहरों की लिस्ट जारी की गई है। ये शहर इन 12 शहरों में से हैं, लेकिन दूसरे पेपर के कई विषय उक्त शहरों में नहीं होंगे। फिर दोस्त, दोस्तों देख सकते हैं आगे क्या लिखा है, परीक्षार्थियों के हिसाब से सेंटर बनाए। तो mppsc के प्रवक्ता डॉक्टर रविंद्र पंचभाई ने बताया है कि परीक्षार्थियों की संख्या के हिसाब से परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। जिन विषयों की परीक्ष जिन विषयों में परीक्षार्थियों की संख्या कम है उनकी परीक्षा एक दो शहरों में होगी।
तो दोस्तों, जिस सब्जेक्ट के लिए कम बच्चों ने अप्लाई किया उसके लिए ज़्यादा सेंटर नहीं बनाए गए हैं। इस तरह से हर विषय के लिए शहरों की संख्या अलग अलग है। संबंधित परीक्षार्थियों को दोनों पेपर उक्त सेंटर पर देना होंगे। मसलन उर्दू, विजुअल आर्ट्स, संस्कृत, परंपरागत विषय, लोक प्रशासन, दर्शन शास्त्र जैसे विषयों के लिए एक ही एक ही शहर के सेंटर पर परीक्षा होगी। छत्तीस विषयों में होना थी, दो में कोई आवेदन ही नहीं आए। तो दोस्तों, छत्तीस विषयों में परीक्षा होनी थी, लेकिन दो विषय ऐसे हैं, दो सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसमें कोई आवेदन ही नहीं आया, तो चौंतीस विषयों के लिए सत्ताईस अगस्त को पेपर होंगी, पेपर आयोजित होंगे। तो वो दो विषय कौन से उसके बारे में देख लेते हैं जिसमें आवेदन नहीं हुए। तो राज्य पात्रता परीक्षा छत्तीस विषयों के लिए आयोजित होना थी, लेकिन अरबी और पर्शियन में कोई आवेदन नहीं आने की वजह से यह चौंतीस विषयों के लिए होगी। परीक्षा में दो विषय कम कर दिए गए हैं। तो अरबी और पर्शियन जो है इसमें पेपर नहीं होगा क्योंकि इसमें आवेदन नहीं आए हैं। बाकी विषयों के लिए होगा दोस्तों। और कल से आप लोगों के एडमिट कार्ड हो जाएंगे, जारी हो जाएंगे आपके एडमिट कार्ड, तो आप लोग अच्छे से तैयारी करिए। All the best, thank you so much.